हेलो दोस्तों, तो कैसे हैं आप सब? ठीक है, मैं भी बहुत अच्छा हूँ guys. Welcome to the next new video. In this video हम बात करने वाले हैं psychology of learning and development subjects के सेकेंड यूनिट यानी कि अभिप्रेरणा और अधिगम, ये जो लर्निंग एंड मोटिवेशंस यूनिट है इसके बारे में हम डिस्कस करने वाले हैं। इसमें क्या-क्या डिस्कस करेंगे, पहले एक शॉर्ट इंट्रोडक्शन दे दूँ आपको। इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं पहली चीज़ द concept of learning यानी कि अधिगम की अवधारणा क्या है। इसमें कुछ इंपॉर्टेंट डेफिनेशन देखा जाएगा। इसके अलावा बात किया जाएगा द characteristics of learning यानी कि अधिगम की विशेषता क्या है, लर्निंग की कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं उसके बारे में बात किया जाएगा। इसके अलावा ये भी देखा जाएगा कि the factor affecting of learning यानी कि अधिगम को प्रभावित करने वाले कारक, कुछ ऐसे कारक हैं जो लर्निंग को इफेक्ट करते हैं, जो अधिगम को क्या करते हैं, प्रभावित करते हैं। और अगर वीडियो बहुत लंबी नहीं हुई तो बात करेंगे किस पे, द लर्निंग कर्व के बारे में। ठीक है, तो शुरुआत करते हैं कुछ इंपॉर्टेंट डेफिनेशन के साथ लर्निंग के बारे में। लर्निंग कहते किसे हैं, अभिप्रेरणा किसे, सॉरी अधिगम कहते किसे हैं। अधिगम लर्निंग, अच्छा आपको ध्यान में होगा कि लर्निंग जब हम किसी चीज़ को सीखते हैं ना, किसी चीज़ को एक्वायर करते हैं, नॉलेज गेन करते हैं, अपने व्यवहार में चेंजेस लाते हैं, तो ये तो हमारा ऑब्जर्वेशन हो गया, इसको लर्निंग कहते हैं। गेट्स नाम के मनोवैज्ञानिक थे, उन्होंने कहा है, उन्होंने कहा कि the learning is a modification of behaviour through experience, यानी कि अनुभव के द्वारा व्यवहार में रूपांतरण ही क्या है, सीखना कहलाता है। यानी कि जब जैसे जैसे हमारे हमें एक्सपीरियंस मिलते जाते हैं, हमारे व्यवहार में क्या होता है भाई, चेंजेस आने होते हैं, रूपांतरण हो जाता है, एक नई चीज, नए नए व्यवहार हम गेन कर लेते हैं। इंग्लिश में उन्होंने कहा कि the learning is a modification of behaviour through experience. Obvious सी बात है कि whenever we get new experience what we do, we modified our behaviour, right. Okay, इस डेफिनेशन से एक चीज़ और क्लियर होती है कि कोई इंसान अगर अपने व्यवहार में चेंजेस नहीं लाता है, यानी कि वो एज इट इज़ रहता है, इसका मतलब ये हुआ कि वो कुछ सीख नहीं रहा है। क्योंकि गेट्स कहते हैं कि the learning is a modification of behaviour through experience, यानी कि एक्सपीरियंस के साथ अपनी बिहेवियर को मॉडिफाइड करना है। अगर मॉडिफाई नहीं हो रहा है इसका मतलब हम नहीं सीख रहे हैं। तो ऑब्वियस सी बात है कि हमें आ, कुछ मॉडिफाई करना होगा अपने बिहेवियर में और अच्छा बनना होगा, तभी इसका मतलब हुआ कि हम कुछ सीख रहे हैं, वरना बस हम टाइम वैसे वेस्ट करें। एक बार और मैं रिपीट कर दूँ डेफिनेशन को, तो गेट्स के द्वारा इन्होंने कहा कि the learning is a modification of behaviour through experience, अनुभव के द्वारा व्यवहार में रूपांतरण, ध्यान देना रूपांतरण मतलब बदलाव होना, नई चीज़ लाना। तो अनुभव के द्वारा व्यवहार में रूपांतरण लाना ही क्या कहलाता है, सीखना। किसके द्वारा, गेट्स के द्वारा। दूसरा डेफिनेशन इससे भी बेहतर, इससे भी अच्छे तरीके से समझा है, किसने समझा है, वर्डवूथ ने। वर्डवूथ एक महान मनोवैज्ञानिक थे, हम सब जानते हैं। वर्डवूथ कहते हैं कि नवीन ज्ञान, ध्यान देखना, नवीन ज्ञान नवीन प्रतिक्रियाओं को प्राप्त करने की प्रक्रिया ही क्या कहलाती है, सीखने की प्रक्रिया कहलाती है। नवीन ज्ञान और नवीन प्रतिक्रिया, न्यू रिएक्शंस, न्यू एक्सपीरियंस, इसी को प्राप्त करने की क्रिया ही क्या कहलाती है, अधिगम की प्रक्रिया कहलाती है। It means acquiring of new knowledge and the new experience, the process of acquiring new knowledge and experience is known as the process of learning. यानी कि जब हम नई ज्ञान को अर्जित करते हैं, नए एक्सपीरियंस को अर्जित करते हैं, इसी प्रक्रिया को हम क्या कहते हैं भाई, सीखने की प्रक्रिया, यानी कि अधिगम की प्रक्रिया करते हैं। यानी कि the learning, the process of acquiring new knowledge, new experience is known as the process of learning. ये किसके द्वारा कहा गया है? वर्ड बूथ के द्वारा कहा गया है। तो ये तो हमारा सेकंड डेफिनेशन हो गया। लास्ट एक डेफिनेशन मैं देना चाहता हूँ, यो बेस्ट, मुझे बेस्ट लगता है, मैं तो यही एग्जाम में लिखने वाला हूँ। क्रो एंड क्रो नामक मनोवैज्ञानिक ने कहा था, ये बेस्ट है मेरे हिसाब से। है तो तीनों, नो डाउट, तीनों में कोई डाउट नहीं है, अच्छा है, लेकिन ये मुझे बहुत अच्छा लगा। क्रो एंड क्रो क्या कहते हैं, learning is the acquisition of knowledge, habit and attitude. यहाँ देखना, ये जो एटीट्यूड कहा ना, ये मुझे बहुत अच्छा लगा। यानी कि सीखना क्या है भाई, सीखना क्या है, आदतों, ज्ञान और अभिवृत्ति को अर्जन करना ही क्या कहलाता है सीखना। सीखना क्या है, आदतों, ज्ञान, अभिवृत्ति का अर्जन है। जो लर्निंग है क्या है भाई, एक्वायरिंग है, वो acquisition of knowledge, habits and attitude. Obvious सी बात है, हम जब सीखते हैं ना, अब, अब, अब जरा प्रैक्टिकली ध्यान दो, जब हम सीखते हैं तो क्या करते हैं, ज्ञान अर्जित करते हैं भाई, नॉलेज एक्वायर करते हैं। उसके अलावा हमें कुछ हैबिट्स भी मिलते हैं। हैबिट्स में भी बोथ बैड एंड गुड, अच्छी आदतें भी मिलती हैं, ख़राब आदतें भी मिलती हैं। एक एग्जाम्पल के तौर पे बात करूँ, कोई बच्चा कुछ सीखता है, जैसे कि वो पढ़ाई करना सीख रहा हो, बातें करना सीख रहा हो, सिंगिंग सीख रहा हो, तो ये तो अच्छी आदत है। लेकिन पता है ना, कुछ बच्चे स्मोकिंग करना भी सीख जाते हैं, ड्रिंक्स करना भी सीख जाते हैं। I request through this video, I request to all of you, don't smoke and don't drink, okay. लेकिन हाँ, वो भी सीखते हैं ना, वो भी तो एक नई आदत ले लेते हैं, वो भी सीख जाते हैं, एक नई आदत ले लेते हैं, वो एक क्या होता है, गलत होता है। तो क्रो एंड क्रो ने कहा था कि learning is the acquisition of knowledge. Acquisition का मतलब होता है किसी चीज़ को ग्रहण करना या प्राप्त करना। तो क्रो एंड क्रो ने कहा था कि the learning is the acquisition of knowledge, habits and attitude. Attitudes, attitude एक पॉजिटिव वर्ड है गाइस, एटीट्यूड एक बुरा वर्ड नहीं है। ईगो, ईगो एक बुरा वर्ड होता है, ईगो का मतलब घमंड करना, बट एटीट्यूड एक पॉजिटिव वर्ड है अकॉर्डिंग जो, यानी कि जो क्रो एंड क्रो का जो डेफिनेशन है वो तो मुझे बेस्ट लगा अमंग दिस थ्री। सो इन्होंने कहा the learning is the acquisition of knowledge, habits and what, attitude. यानी कि सीखना क्या है भाई, आदतों, आदत, सीखना आदतों, ज्ञान और अभिवृद्धि का अर्जन है। यानी कि आदत और ज्ञान और अभिवृद्धि जब हम अर्जित करते हैं, इसी प्रक्रिया को क्या कहलाते हैं, सीखना कहलाते हैं। तो ये तीन डेफिनेशन था और आप सब लिखें, आई होप कि आपको समझ में आएगी। ओके दोस्तों, तो फिर चलते हैं दूसरे टॉपिक पे। मैंने जैसा कि कहा कि इस अब हम पढ़ने वाले हैं characteristics of learning, यानी कि भाई विशेषता क्या है, लर्निंग की विशेषता क्या है, characteristics of learning. अब इस वीडियो में हम देखते हैं कि characteristics of learning यानी कि क्या विशेषता है, अधिगम की विशेषता क्या है, इसके बारे में बात करते हैं। अच्छा, नॉर्मल से अगर मैं बात करूं आपको अधिगम की विशेषता क्या है, तो आप क्या सोचते हैं, क्या क्या विशेषताएं हो सकती हैं? पहली विशेषता, किताबें छोड़ देते हैं, प्रैक्टिकली बात करते हैं, मैं आपसे प्रैक्टिकली बात करना चाहता हूँ। आपको क्या लगता है कि ये जो सीखने की प्रक्रिया ना, जो अधिगम, जो लर्निंग की प्रक्रिया है, आपको क्या लगता है कि क्या ये लॉन्ग लाइफ प्रोसेस नहीं होती? हम निरंतर पूरे जीवन में नहीं सीखते, सीखते हैं ना। इस चीज़ को हम पूरे ज़िंदगी में, ज़िंदगी तक जारी रखते हैं। कुछ लोग बुढ़ापे में सीखते हैं, मतलब ये एक ऐसी प्रक्रिया ना जो पूरे लाइफ में चलती रहती है। तो characteristics of learning में हमें पहला पॉइंट मिलता है, क्या मिलता है? लाइफ लॉन्ग प्रोसेस है, यानी कि जीवन प्रयत्न चलने वाली प्रक्रिया है, राइट गाइस, जीवन प्रयत्न चलने वाली प्रक्रिया, ये एक लाइफ लॉन्ग प्रोसेस है, इसमें आप लिख सकते हैं। अच्छा, एक क्वेश्चन मैं पूछना चाहता हूँ, इसमें थोड़ा सा टॉपिक सेट के ये बताएं, ये ये जो लाइफ लॉन्ग है, आपको क्या लगता है कि कोई इंसान सीखना कब स्टार्ट करता है? ये थोड़ा सा डिबेटेबल टॉपिक है कि क्या इंसान जन्म के बाद से सीखना शुरू करता है या जन्म से पहले भी सीखना शुरू करता है? अब आप कहेंगे कि जन्म से पहले, जन्म से पहले कैसे सीख सकता है, यही तो डिबेटेबल है, इसी पे तो बात करनी है। सिवाय इंडियन माइथोलॉजी के, एक मैं किताब की एक क्लिप दिखाता हूँ आपको, आपको इस बात पे प्राउड होगा कि इसमें इस बात को मेंशन किया गया है कि इंडियन माइथोलॉजी ने, इंडियन माइथोलॉजी यानी कि जो हमारी हिंदी संस्कृति है ना, इस बात की साक्ष्य प्रस्तुत किया है, इस बात को एविडेंस दिया है, इस बात को प्रूफ किया है कि एक बच्चा जो है ना वो जन्म से पहले भी सीखना शुरू कर देता है। यानी कि जब हम माँ की कोख में होते हैं ना, हम वहाँ से भी सीखना शुरू कर देते हैं। और मैं इस बात से एग्री करता हूँ कि ये जो सीखने की प्रक्रिया है ना, वो माँ की कोख से ही शुरू हो जाती है। ये लाइफ लॉन्ग प्रोसेस है। इसको कहा गया this process move from from womb to tomb, this process move from womb to tomb, यानी कि कोख से लेके कब्र तक, जन्म से पहले वहाँ से लेके मौत तक, अस्थियाँ तक, मतलब वहाँ विसर्जन तक, वहाँ तक ये प्रक्रिया चलने लगती है। तो ये पहला पॉइंट क्या था भाई, ये एक लॉन्ग लाइफ प्रोसेस होता है, यानी कि निरंतर चलने वाली, जीवन प्रयत्न चलने वाली ये प्रक्रिया होती है। क्या ये लर्निंग की विशेषता। दूसरा इसमें विशेषता ये है कि learning is a permanent change. अच्छा, यहाँ ध्यान दें, learning is a permanent change. Permanent change मतलब ये एक अस्थायी परिवर्तन है, यानी कि जब हम किसी एक चीज़ को सीख जाते हैं ना, तो अस्थायी रूप में हम परिवर्तित हो जाते हैं। एग्जाम्पल दे रहा हूँ कि कोई एक बच्चा, उसे साइकिल चलाना नहीं आता, ठीक है, उसे हमने साइकिल दे दिया, वो साइकिल चला रहा है, गिर रहा है, साइकिल चला रहा है। जब वो एक बार अगर साइकिल चलाना सीख जाता है ना, तो चाहे वो दस साल के बाद चलाए, चाहे वो बीस साल के बाद चलाए, चला लेगा। थोड़ा शुरू थोड़ा शुरू में थकेगा, लड़खड़ाएगा, गिरेगा, लेकिन भूलेगा नहीं, वो चला सकता है। इसके अलावा इसकी तीसरी विशेषता हम बात कर लेते हैं, ऑब्वियस सी बात है, may be change good और बैड। ये जो चेंजेस है ना, यानी कि लर्निंग के हिसाब से जो चेंज आ रहा है वो गुड भी हो सकता है और बैड भी हो सकता है। It may be good और बैड। ये चेंज जो है वो परिवर्तन क्या होता है, अच्छा भी हो सकता है, बुरा हो सकता है। जैसे कि मान लो अब आप किसी बच्चे को साइकिल क्यों सिखाते हैं, यार साइकिल सीख लेगा तो जाके मार्केट से सब्जियां लेके आएगा, कोई सामान लेके आएगा, लेकिन अब वो ले जाके साइकिल से किसी को लड़ा दे या फिर जाके स्टाइल मारे, साइकिल आगे से जाके कट ले, ब्रेक ले, अचानक किसी लड़की को गिरा दे, ऐसा कुछ कर दे, तो may be change good and bad, obvious सी बात है। Transferable, learning is a transferable. ये क्या, ये स्थानांतरण हो सकता है, एक सिचुएशन से दूसरे सिचुएशन में इसका इस्तेमाल किया जा सकता है, इसको स्थानांतरित किया जा सकता है। ये क्या है, ट्रांसफरेबल है। इसको समझ लीजिए कैसे। साइकिल का एग्जांपल दे रहा हूँ, आप भी कहोगे यार ये बार बार साइकिल दिखा रहा है, ये साइकिल वाला, नहीं नहीं भाई, समाजवादी पार्टी से मेरा कोई ताल्लुक नहीं है, एक सिंपल सी बात कर रहा हूँ, मुझे आ गया दिमाग में तो मैंने। और ट्रांसफरेबल कैसे ट्रांसफरेबल हो सकता है, जैसे कि मान लीजिए कोई इंसान अगर साइकिल चलाना जानता हो ना, तो वो रिक्शा बहुत हद तक जो साइकिल चलाने की जो अधिगम है, जो लर्निंग प्रोसेस है, उसको यूज़ करके वो रिक्शा चलाना सीख सकते हैं। ऑब्वियस सी बात है कि क्योंकि उसमें बहुत ज़्यादा डिफरेंस, वो तो सीखा तो साइकिल चलाना है, लेकिन रिक्शा हो गया या फिर बाइक हो गया वो, या फिर एक इंसान अगर कोई फोर व्हीलर, कोई भी फोर व्हीलर चलाना शुरू कर दे, ठीक है, चाहे वो मान लो वो उसने कार चलाना शुरू कर दिया, कोई भी, तो वो दूसरे फोर व्हीलर्स में भी उसकी यूज़ कर सकता है, ठीक है। तो ये क्या होता है, स्थानांतरण होता है। अगर सिचुएशन सेम हो ना तो इसको हम ट्रांसफ़र कर सकते हैं, ठीक है दोस्तों। ओके दोस्तों, तो बात करते हैं अगले विशेषता की। जो लर्निंग प्रोसेस है यानी कि जो अधिगम है वो गोल ओरिएंटेड होता है। गोल ओरिएंटेड मतलब कि हमारा एक उद्देश्य पूर्ण होता है। उद्देश्य जब हम किसी चीज़ को सीखते हैं उससे पहले अगर हम उद्देश्य बनाते हैं तो इसे और बेहतर तरीके से सीखा जाता है। यानी कि जो भी चीज़ें कोई सीखते हैं ना उसका एक कुछ ना कुछ उद्देश्य होता है। उद्देश्य से और अधिगम क्या होती है, सरल हो जाती है और, और बेहतर हो जाती है। एग्जाम्पल के तौर पर मान लीजिए हम बीएड कर रहे हैं और अगर हमारा बीएड के साथ साथ हमारा उद्देश्य ये है कि हमें टेट निकालना है, may be U P TET, C TET, जो भी टेट हो, तो अगर हम टेट को उद्देश्य बना के पढ़ें, यानी कि हमारा उद्देश्य क्या है कि हमें टेट क्रैक करना है, हमें एक शिक्षक बनना है, तो इसे हम और बेहतर से सीखा जा सकता है। तो अधिगम यानी कि लर्निंग क्या होता है भाई, वो गोल ओरिएंटेड होता है, वो उद्देश्यपूर्ण होता है। ओके ओके दोस्तों, तो अगला विशेषता ये है कि जो लर्निंग प्रोसेस है, जो अधिगम है ना, वो इंडिविजुअल एक्सपीरियंस यानी कि व्यक्तिगत अनुभव होता है। व्यक्तिगत अनुभव यानी कि जो भी स्टूडेंट हैं, जो भी बच्चे सीख रहे हैं ना, जो भी लर्नर हैं, वो इंडिविजुअली एक्सपीरियंस करेंगे, वो अपने तरीके से ही सीखेंगे, वो अलग तरीके से। कोई ज़रूरी है कि दो लोगों का जो लर्निंग है, जो दो लोग, दो बच्चों का अधिगम है वो समान हो, नहीं, वो इंडिविजुअल हो सकता है, वो बिल्कुल अलग हो सकता है, सबका एक अलग अलग अनुभव होगा। Characteristic of learning is the learning process is the multifaceted. Multifaceted मतलब ये बहुमुखी होता है। बहुमुखी का मतलब ये है कि जब हम किसी चीज़ को सीखते हैं ना तो हमें कई कई तरीके से प्रभावित करती है, जैसे कि इमोशनली, फिजिकली, सोशली, यानी कि जब हम किसी चीज़ को सीखते हैं तो इमोशनली भी स्ट्रांग होते हैं, हम इमोशंस की चीज़ें भी सीखते हैं, मेंटली भी किसी चीज़ को सीखते हैं, यानी कि हम दिमाग, हमारे दिमाग की भी क्या होता है, विकसित होता है। और इसके साथ ही साथ जब हम किसी चीज़ को सीखते हैं तो ये समाज को भी एक बेहतर, हम समाज को भी बेहतर बनाते हैं, हम समाज को भी देखने का एक नया नज़रिया पाते हैं। तो ये क्या है, एक बहुमुखी प्रक्रिया होती है। अधिगम एक बहुमुखी प्रक्रिया है, ये क्या है, मल्टीफैक्टेड होता है। Okay, so the next characteristics of the learning is the learning process is a adjustment. ये क्या है भाई, समन्वय है, यानी कि हमें इसमें एडजस्टमेंट भी करना होता है। एग्जाम्पल के तौर पे कि हम किसी चीज़ को पहले तरीके से जानते हैं कि भाई इस तरीके को हम इस आ, इस चीज़ को हमें इस तरीके से करना है, लेकिन जब हम किसी चीज़ को सीख जाते हैं तो हमें नए तरीके से करना पड़ता है और बेहतर तरीके से। इसके लिए हमें थोड़ा एडजस्ट करना पड़ता है, मतलब अपनी पुरानी जो सीखी हुई चीज़ें होती हैं उसको हमें छोड़ना पड़ता है, उसको छोड़ के हमें नए तरीके से सीखना पड़ता है। तो ये क्या होता है, एक समन्वय का तरीका होता है, ये क्या एक एडजस्टमेंट है। तो सोशल की बात हुई है तो सामाजिक, यानी कि अगली विशेषता अधिगम की ये है कि एक सामाजिक प्रक्रिया है। लर्निंग क्या है भाई, लर्निंग इज अ सोशल, यानी कि जब हम किसी चीज़ को सीखते हैं तो इससे हम समाज को और बेहतर बनाते हैं और हम दूसरे को भी सिखा सकते हैं। तो ये क्या भाई, एक सामाजिक प्रक्रिया है, learning is a social. So guys, ये टोटल नौ पॉइंट्स पे हमने डिस्कस किया।
कैरेक्टरिस्टिक्स के बारे में कि ये वो विशेषता पढ़ा है अधिगम की, ठीक है। तो इसके अलावा भी दूसरी विशेषताएं हो सकती हैं, मे भी दूसरी किताबों में दूसरा, अ, कुछ और दिया हो, लेकिन ये जो है ना वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। मैंने जितनी भी स्टडी करी, मैंने जितनी भी किताबों का रेफरेंस लिया है या फिर जितने भी यूट्यूब के वीडियो देखे हैं, उनमें से निकाल के मैंने ये 9 पॉइंट आउट किया है आपके सामने। और ये, ये एक्चुअली ये ना काफ़ी प्रैक्टिकल है, हम इसको फील कर सकते हैं, हम इसको देख सकते हैं। और ये जो भी पॉइंट्स है ना उसको रटने की ज़रूरत नहीं है, मतलब वो याद करने वाली चीज़ नहीं है, वो बस एक बार दिमाग में पॉइंट आ जाएगा। ऐसे भी बहुत सारे पॉइंट हो सकते हैं। आपको अगर कुछ नया लग रहा है तो प्लीज़ आप इसे कमेंट में ज़रूर बताना, ठीक है। तो ये जो 9 पॉइंट है ना वो उसे ईजिली याद किया जा सकता है, समझा जा सकता है और इसके बारे में लिखा जा सकता है, ठीक है। और दूसरी बात ये ना कि हम यहाँ पे समझ रहे हैं इस वीडियो को। गाइस मैं एक चीज़ आपको क्लियर कर दूँ यार, मैं आपको बिल्कुल पढ़ा नहीं रहा हूँ, मैं खुद एक स्टूडेंट हूँ, तो जो मैं पढ़ता हूँ वो मैं आपके सामने डिस्कस कर लेता हूँ। इससे फ़ायदा ये होता है ना कि मेरी चीज़ें और क्लियर हो जाती हैं, मुझे मेरा रिवीजन हो जाता है और बातें मुझे और अच्छे से समझ में आ जाती है, तो इसलिए मैं आपके साथ डिस्कस कर लेता हूँ, मैं आपको कभी पढ़ाता नहीं हूँ, ठीक है दोस्तों। तो, अ, इस वीडियो में हमने क्या क्या देखा, हमने 3 डेफिनेशन देखे, अ, गेट्स की डेफिनेशन देखे, वर्डवुड की डेफिनेशन देखे और क्रो एंड क्रो का डेफिनेशन देखा। और इसके अलावा हमने देखा, अ, characteristics of learning, यानी कि विशेषता क्या है लर्निंग की। तो, अ, लाइक ये ना जो अधिगम की, अ, अधिगम को प्रभावित करने वाले जो कारक है ना, तो उसके लिए हम अलग वीडियो बना लेते हैं, क्योंकि वो काफ़ी अच्छा, काफ़ी इंटरेस्टिंग टॉपिक है और दूसरे वीडियो में हम उसे और बेहतर तरीके से समझ सकते हैं। ये वीडियो काफ़ी लंबा हो जाएगा तो इसे अपलोड करने में भी इश्यूज होगी और आपको भी लगेगा कि बोरिंग, तो आप थोड़ा सा ब्रेक ले, ब्रेक ले लो। अ, मैं भी पानी वानी पी के तो नेक्स्ट वीडियो बना लेते हैं। और, अ, अगर बात समझ में आ रही हो तो प्लीज़ गाइस कहना पड़ेगा, मतलब सोच लो एज ए फ्रेंड मैं बात करूँ, मैं I am not a teacher guys, as a friendly I am talking to you. क्या मुझे कहना पड़ेगा कि यार लाइक और सब्सक्राइब कर देना, कर देना यार। <laughs> चलो ठीक है, बाय बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।